अदो पकुदर थाना क्षेतर के मुंडरो पंचायत के कोल हवरिया से दो नाबालिक आदिवासे छात्राएं पिछले चार दिन से लापता है मामले को लेकर क्षेतर में तरह तरह की चर्चाएं गर्म हैं की पिछले 24 अगस्त से ही दोनों लड़कियों का कुछ पता नहीं चल पा रहा है कि यसले जो लड़कियों के परिजन काफी परेशान है इसके सूशना बोगदर पुलिस को दे दी गई है दोनों लड़कियां रिश्टी में चचेरी इसनी चर तीन वजे दिन अच्छा हम लोग घर में कोई भी नहीं था इधर उदर खेत उच चला गिया था कितना उमर है लखी लोग का लखी का उमर होई इसनी चर तीन वजे दिन अच्छा हम लोग घर में कोई भी नहीं था इधर उदर खेत उच चला गिया था कितना उमर है लखी का उमर होई तो इन दोनों बच्छेएं के लापता होने से इन दोनों बच्छेएं के परीजन काफी परेशान है 24 अगस्ते से ही ये दोनों लड़कियां घर से गायब हैं लेकिन अब तक इसके बार में कोई जानकारी फिलाल नहीं मिल पाई है पुलिस इन दोनों बच्चों को ढूंडने में लगतार प्रयास रहत है। दो नाबालिक लड़कियां गायब है। पिछले चार दिनों से ये गायब है और दोनों चचेरी बहन है आपस में। तो ये उनमें से एक नाबाली की तस्वीर है। बताया आपको कि चार दिनों से ये लापता है और इनका अब तक कोई सुराग नहीं मिल पाया है। दोनों बच्चियों के परीजन रो रो कर बुरा हाल है, इनका परेशान है लेकिन अभी तक दोनों के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल पाई है। अज़ात जानकारी ले बगोदस सयोगी बिटू फोन लाइन पर है। बिटू दो नाबालिक बच्चियां हैं जो पिछले चार दिनों से लापता है। क्या कुछ जानकारी अभी पुलिस के पास है? यह अभी काना मुझकिल होगा तक पुलिस को कोई ठोस लीड नहीं मिल आती है, कोई ठोस दबूत मिल आता है कि आकर यह रेमसंबन का मामला था या अपहरन का मामला था जब तक किसी नदीचे बर नहीं पोश सकेगी। पुलिस लगाता है इस मामले को लेकर प्रयास कर रही जैसे इन लोगों का यह गाइब होई है उसके एक घंटे के बाद उसके फोन पर किसी एक अजनवी का कॉल आया था उसके मा के फोन पर और उसने लड़कियों के बारे में जानकारी पुझे थी कि लड़किया कहा है तो इस पॉन पॉल के आने उसके बाद और भी जाद एक पुरे मावले में अभी काफी परिशान है और बार बार उसका दगार है परिजिन अभी तक कुछ चीज़ें क्लियर नहीं हो पाई है और पुलिस के पर अनुसनार के बाद ही यह ताफ हो तकेगा जी शुक्री अभी टू जानकारी के लिए तो फुलाल पुलिस के हाथ भी खाली है चार दिनों से यह बच्चियां लापता हैं लेकिन अभी तक इनका सुराग नहीं मिल पाया है